बगवान बुद्ध और सनीवार ये जो सनीवार है बात में इसको शनीवार किया गया क्योंकि पाली के अंदर तो शे होता नहीं, से होता है तो ये पाली में बुद्ध के समय में सनी था सनीवार और सनी को जो बोलते हैं, इसको सनी बोलते हैं सन्नी निकट या सन्नी कट या सन्नो सन्नी करके कैई वार इसका पाली में जिकर है इसका मतलब होता है संग सानिध्य नीचे यानि सन्नी संग का मतलब हम किसी के छतचाया में हैं हम किसी के साथ हैं हम किसी के नीचे हैं हम किसी के निकट है तो यह जो यह सनिवार है बेसिकली ये संगवार है संगवार का मतलब है कि उस दिन इस्पेसल रूप से सारे लोगों की असंबली होती थी असंबली का मतलब है कि मगद में भगवान बुद्ध के छित में जहां जहां लोग रहते थे सनिवार के वीकेंड के दिन तो उसका मुकाबला करते थे, ये दिन उनका रिजर होता था, मौजमस्ती का, एक दूसरे की समस्यां सुलजाने का, एक दूसरे से मिलने का, ये सामाजिक दिन था, इसलिए इसे दिन ये सब जब इखटे होते थे, तो जो इनके दुस्मन थे वो बड़ा काम दे थे क्योंकि जब समू रही कटा होता है कहीं और कहीं कोई समस्या आती है तो समू में कुछ जोशीले लोग भी होते हैं और जोशीले लोग अगर एक कदम ऐसा उठा ले हैं संग जो साथ आते थे, साथ रहते थे, वो अपने आपी खतम हो जाती थी, और ये सनी वार का दिन सारे दुनों में सबसे महत्पून दिन है, जो मैंने साथ दिन पहले भी बताया है, सत्ताहिक करके जो मैंने बताया है, इसको बाद में सत्ताहिक बोलते हैं, तो इसको बाद मे सब दिन ठीक है मगर सनिवार को बच के रहना है सनिवार को घर से बाहन दे निकलना है सनिवार को अपनी जान बचानी है सनिवार को दुबग के रहना है सनिवार को कोई हाथ ना लग जाए क्योंकि पाप करम किया है उन्होंने पाप करम किया है वो इसलीए है क्योंकि सनिवार को जो यहां के लोगे खटे होते थे वो अपने जो सत्तक थे जो सत्तक ते वैपन थे या सत्तक दंड Chuck यानि कि जो स patents वाला दंड़ा होता था बल्लम या भाला उसको साफ करते थे उसको चमकाते थे उसको चितरह से देखते थे तो इसलिए सनिवार बहुत ज़्यादा बनाशकारी और अगोशित दिन ऐसा हुआ कि उसको कहने लगे सनी चराय चड़ रहा है यानि कि इसके उपर तो सनी चड़ रहा है ये तो कोई न कोई नुकसान कर देगा आज भी सनीवार को और लोहे को देखके लोग घवर आते हैं और परिसान होते हैं ये भगवान बुद्ध के काल में बहुत ही बढ़िया और बहुत ही बढ़िया दिन आता जो भगवान बुद्ध को मानते हैं पाली को मानते हैं या भावा साव मेटकर के फॉलोवर हैं उनको सनिवार के दिन वही पुरानी परंपरा के नुसार अपनी संगोश्टियां, अपनी मीटिंग, अपने संगी बात हैं अपने दुखदर्द जो दूर करने के तरीके हैं उसको दुवारा से आरम करना चाहिए धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संखन शरनं गच्चा में उतं शरनं गच्चा में संखन शरनं गच्चा में संखन शरनं गच्चा में बतं शरनं गच्चा में